अंधिरी पूरू M.I.D.C. के आमेडिकर नगर में श्री अखंड अरिनाम सप्ता वो श्री ग्यानेश्वी पारायन सप्ता का आयोजन किया गया है इस आयोजन में इसके बंजारा फाउंडेशन, श्री प्रेनडा सामाजिक संस्था, जे हन्मान युवा सामाजिक संस्था वो जन्ता सेवा भावी संस्था सयोगी रही साथ दिनों तक चलने वाले इस धार्मिक कारिक्रम में प्रति दिन महाप्रसाद की विवस्ता की गई है जहां प्रति दिन सेक्ड़ों की संक्या में लोग महाप्रसाद का लाब ले रहे है इस छेत्र में श्री अखण हरिनाम सप्ता और श्री ग्यानेशुरी पारायंड सप्ता के आयोजन की शुरुआ तिन वर्षों पहले की गई थी और हर वर्ष इस आयोजन में इसके बंजारा फॉंडेशन का विश्य स्योगदान रहा है इसके बंजारा फांडेशन के अध्यक्ष मनुज नायक के मार्गदर्शन में आयोजित इस वर्ष के हरी नाम सब्ता को उनके पिता इसके बंजारा और स्वर्गी पुत्र प्रियंशु नायक की याद में समर्पित किया गया इस आयोजन के बारे में मनोज नयक ने बताया कि देश पश्मी सब्वता की उर बढ़ रहा है ऐसे में संतों का ग्यान ही लोगों को सही रास्ता दिखा सकता है और लोगों में इश्वर के प्रती आस्ता को जगा सकता है वही कारिकरम के आयोजन में अपना सराहनी योगदान देने वाले गजानन गावडे, अमिज जाधो, वेंकटराव विरादर, विजय इंगावले ने बताया कि हरी के नाम से लोगों को एनरजी मिलती है इसलिए पुरे देश के लोगों को एकजुट होना चाहिए साथ ही उन्होंने कहा कि लोग पांडुरंग को यहां वहां डूनते हैं, जबकि पांडुरंग कण कण में है हरी नाम से ऐसा मिलता है कि कुछ तो एनरजी मिलता है उनको ऐसा लगना चाहिए कि भगवान क्या होता है भगवान का नाम लेने से क्या मिलता है उनको अच्छा लगना चाहिए, समाज को अच्छा लगना चाहिए, समाज एकतर होना चाहिए जब समाझ एकतर हो जाए हरे नाम के लिए तो पुरा हिंदुस्तान में हरे नाम सब्ता हो सकता है कुछ इसदब भगवान का नाम लेंगे तो सुनके कम से कम कुछ बिगड़े पर बच्चे सुदर जाए है कुछ अलग कुछ विच्छा रहा है घर के उनका मावल अलग हो जाए क्योंकि छोटे बच्चों आजकल देख के अलग उनका दिमाग हो रहा है की बिशोजी महिशब